आपकी परच्छाई आपका साथ छोड़ सकती है पर आपकी जान की नहीं ब्रिलियंट है लो गाइस कैसे हो आप लोग स्वागत है आपका आदिपरुस के दोस्तों सेकिंड सांग राम सिया राम के फुल वीडियो रिव्यूव के एपिसोड में जैसे कि आप लोगों पता अल्रेडी दोस्तों चार्टबास्टर हो चुका है मिलियंस अफ लाइक और हंड्रेड मिलियंस अफ व्यूव उसमें जा चुके है ऐसे में दोस्तों मूवी को रिलीज होने में आप लोग कह सकते हैं कि 17 दिन बच्चे है तो सैकिंड सॉंग दोस्तों यहां पर रिलीज किय कि जिस तरीके से जिस ट्रैक में इस मूवी का प्रमोशन हो रहा है इस मूवी के अभी जिस भी तरीके के दोस्तों पोस्टर सॉंग ट्रेलर अभी आये हैं सब अवल दरजे के हैं बस टीजर ने दोस्तों बहुत समय पहले निराज किया था उसके बाद तो सिर्फ और प्रेस ही करा जा रहा है आज के इस वीडियो हम लोग इसी सॉंग के दोस्तों पर बात करेंगे वहीं इसके अलाब वाई आज कल के गाई रोमेंटिक सॉंग कैसे होते हैं आप लोगों को तो पताई होगा लेकिन यह जो सॉंग है इसको देखने के बाद मुझे लगता है कि ही भाई साहब यहाँ पे सब को सबक लेना चाहिए कि आप ऐसे सॉंग बनाके भी भाई साब बिल्कुली गाइज यहाँ पे साफ सुतरा और इमोशन गाईज यहां पर देखने को मिलता है और पता चलता है कि वाई पहले किस तरीके का दोस्तों प्यार हुआ करता था यहां पर एक दूसरे के साथ नहीं तो आज कल के जमाने में गाईज आप लोगों पता होगा कि अगर किसी के पास पैसे गाड़ी घर नहीं है तो भारा है तो करेंगे इन सबी चीज़ों के उपर बाद विजुल कैसे हैं और गाइस किस तरीके का यहां इमोशनली टच यहां पर मुझे लगा करेंगे वाद उससे पहले आप से रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें चैनल को सब्सक्राइब करें कि आपकी आपको ऐसे टच है इन सौंग को ऐसा टच देना कि जो यूथ है जो आज के जनरेशन है वो भी इसको देखें पसंद करें तो यह बहुत ही बखुबी तरीके से सचेत परमपराने किया है मतलब गाइस यह तो मुझे बहुत ही अंडर रेटिड दोस्तों म्यूजिक डिरेक्टर लगते ह इनको पता नहीं इतना काम क्यों नहीं मिलता खुलके इनके आप लोग म्यूजिक देख लो ताना जी में देख लो या फिर उनकी मूवी आई थी शाहिद कपूर की जर्सी मतलब आउटस्टेंडिंग लेकिन फिर भी दोस्तों काम कम मिलता है तो यहां पे एक सवाल है मेरा आपसे क्या आपको भी ऐसा लगता है बाकि हम लोग ट्रैक पर आते हैं सबसे पहले म्यूजिक की बात करूंगा तो भाई सचेत परंपरा नेल इट जिस तरीके का वाई साफ सोलफुल दोस्तों यह म्यूजिक है आउटस्टेंडिंग अवल दर्जे का और दोस्तों देखो यहाँ पर म्यूजिक भी सचेत परंपरा और गाया भी इन्हीं दोनोंने मिलके हैं मेरे ख्याल से दोनों यह हैं तो इनकी जो गायज अवाज है यह भाई साहफ सिधा दो दोस्तों दिल पर लगती है तो नो कंपलेंड इन म्यूजिक और सिंगिंग बाकि बात करते हैं दोस यह भी दोस्तों इन ही के द्वारा लिखा गया जो की सीधे तोर पर दोस्तों यहां पे इनसान को टच करता है राम सी राम दोस्तों हमने मतलब भजपन सहीं दोस्तों यह जो भयन है इसको सुना है लेकिन आज के जमाने में इसको पूरोना यह एक कला से कम नहीं है बाकी महलों में हैं यहां नहीं यानि कि जंगल से आप रखोंगे जहां आ रहोंगे हम वहीं रहेंगे तो खायर यहीं सचा प्यार है आजकल आप देख रहे हो कि ऐसे हो रहे हैं अभी किसी को जंगल में जाके लेके जाया जाया और बोला जाए कि एक दिन भी रह लो तो भाइसाब कोई नहीं रहेगा तो यह सब मतलब मुझे लगता है कि दिखावी चीज ऐसा इंसान का जंदगी होना चाहिए इसलिए कहते हैं बाइसाब श्रीराम जी को मरियादा प्रुशुत्तम राम बाकी देखो गाई यहां पर वीडियोग्राफी में काफी सारे लोगों को इसके वी एफेक्स से दिक्कत होगी तरीके के दोस्तों विज्वाल्स आपको देखने को मिलेंगे और वह जो जुगनु वाला जिसमें राम जी और सीता जी गाईस जिस तरीके से गाईस खेल रहे हैं और वह चीज भाई आउटस्टेंडिंग कोई ऐसा फूहड गाईस यहां पर सीन मुझे नहीं देखने को मि मर्यादा आपको अगर रोमांस भी करना है तो आप लोग मर्यादा में कर सकते हैं यह भाई साहब हिंदुस्तान की संस्कृति तो कहिना कहीं दोस्तों राम सिया राम सौंग आउटस्टेंडिंग है और अगर विदेशी लोग दोस्तों देखते हैं तो उन्हें पता चलेग दोस्तों में एक बार फिर से फैन हो चुगा हूं मुझे लगता है कि यह जो सौंग है यह बहुत फास्ट जाएगा और लोग सुभे सुभे भाई साव भजन के तौर पर सुनेंगे और यूद दोस्तों लीड लगा के सुनेंगे क्या कहना है दोस्तों आपका इसमें किसा लगा बताओं मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में अभी के लिए इतना ही